नमस्कार दोस्तों, नई सोच नई दिशा में आपके एक बार फिर से स्वागत है। तो Test Series चली है, जितने भी आपके हमीरपुर बोर्ड की तरफ से एग्जाम करवाए जाएंगे, चाहे आपका TGT commission, JBT commission, Shastri commission, LT commission, clerk and JOIT के लिए आपकी Test Series चली है। तो JOIT के लिए आपके लगभग 1107 पोस्टें की नोटिफिकेशन हो चुकी है। तो अपनी तैयारी जारी रखें और इस चैनल के माध्यम से आपको ऑनलाइन टेस्ट के लिंक भी दिए जा रहे हैं और साथ में आपको डीपली भी क्लासेस करवाई जा रही हैं। तो जो नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले हर वीडियो की अपडेट आपको समय समय पर मिलती रहे। वीडियो के अंत में महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में विस्तार से चर्चा भी करेंगे और आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा। तो क्लास है आज आपकी हिस्ट्री एंड हिंदी की साथ भी छः क्लास इसकी करवा चुका हूँ। अगर किसी भी पर्सन ने वो नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाके उसे देख सकते हैं। तो डेली आपके सात बजे भी क्लास हो रही है, उसमें आपके हमीरपुर बोर्ड के जितने भी एग्जाम है उसकी आपके रिवीजन चली है। ओल्ड क्वेश्चन जो आपके जीके पार्ट है उसका ओल्ड क्वेश्चन पेपर आपको करवाए जा रहे हैं, तो उसे भी आप देखना ना भूलें सात बजे। तो चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन शुरू करने से पहले आपको ले चलते हैं थॉट की तरफ। तो जिस व्यक्ति ने कभी कोई गलती नहीं की उसका मतलब उसने कभी कुछ सीखने की कोशिश ही नहीं की। जब कोई व्यक्ति कोई गलती नहीं करता तो इसका मतलब है कि को वो कभी भी सीखने की कोशिश नहीं करता है। तो इसलिए जब आप किसी भी फील्ड में जाते हैं तब तक आप गलती नहीं करेंगे, आपको अपनी गलती का एहसास नहीं होगा कि हम कितने पानी में और क्या कर रहे हैं। तो अपनी स्टडी जारी रखें। इस चैनल के माध्यम से आपको भरपूर प्रयास करवाया जा रहा है एग्जाम पास करने के लिए। तो प्लीज़ आप हमें अपना सहयोग दीजिए ताकि हम और अच्छा बेहतर कर सकें। तो चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन की तरफ। ये रहा पहला क्वेश्चन, इस्लाम धर्म के संस्थापक कौन थे? पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, इस्लाम धर्म के संस्थापक कौन थे? देखते हैं सबसे पहले कौन इसका सही आंसर बता पाता है। इस्लाम धर्म के संस्थापक कौन थे? सही आंसर आपको बताना है। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लें। इस्लाम धर्म के संस्थापक कौन थे? तो ये थे आपके हजरत मोहम्मद साहब। ए ऑप्शन is right. Question अच्छे लगे तो प्लीज कमेंट में आप अपने सुझाव दे सकते हैं। ये रहा अगला क्वेश्चन, हजरत मोहम्मद साहब के पिता का क्या नाम था? तो कोई भी क्वेश्चन आपका मिस नहीं होगा। सत्रह अक्टूबर तक आपके जितने भी Test Series बनती है, ओल्ड क्वेश्चन भी आपको करवाए जा रहे हैं मॉर्निंग की क्लास में, तो उसे भी आप देखना ना भूलें। तो आप अपना सहयोग दीजिए, आपको इस चैनल के माध्यम से एग्जाम तक तैयारी करवा दी जाएगी। जीके पार्ट जो भी हिंदी है, हिस्ट्री है, पॉलिटिकल साइंस है, उसकी क्लास से रेगुलर चली हुई है। तो हजरत मोहम्मद साहब के पिता का क्या नाम था? देखते हैं सबसे पहले कौन इसका सही आंसर बता पाता है। हजरत मोहम्मद साहब के पिता का क्या नाम था? तो उनके पिता का नाम था अब्दुल्ला।
B option is right. Hazrat Mohammad साहब के पिता का क्या नाम था? अब्दुल्ला। तो बी ऑप्शन इज राइट। ये रहा अगला क्वेश्चन। डैश के जन्मदिन पर ईद ए मिलाद उल नबी पर्व मनाया जाता है। किसके जन्मदिन के उपलक्ष्य पर ईद ए मिला मिलाद उल नबी पर्व मनाया जाता है? चार ऑप्शन आपके पास है, सही आंसर आपको बताना है। तो हजरत मोहम्मद साहब के जन्मदिन पर ईद ए मिला उल नबी पर्व मनाया जाता है, तो ए ऑप्शन इज राइट. ये रहा अगला क्वेश्चन। मोहम्मद साहब की मृत्यु के पश्चात इस्लाम सुन्नी तथा शिया नामक पंथों में विभक्त हो गया था। जब मोहम्मद साहब की मृत्यु हो गई थी तो इस्लाम धर्म सुन्नी एवं शिया नामक कितने पंथों में विभक्त हो गया था? चार ऑप्शन आपके पास है, सही आंसर आप बता दें। पंथों में विभक्त हो गया था, तो ये दो पंथों में विभक्त हो गया था, तो ए ऑप्शन इज राइट. ये रहा अगला क्वेश्चन। मुस्लिम संबत हिजरी संबत के नाम से किसने किसे जाना जाता है? मुस्लिम संबत हिजरी संबत के नाम से किसे जाना जाता है? चार ऑप्शन आपके पास हैं, सोच समझकर इसका सही आंसर बताएं। तो पैगंबर मोहम्मद को मुस्लिम संबत एवं हिजरी संबत के नाम से भी जाना जाता है, तो सी ऑप्शन इज राइट. ये रहा अगला क्वेश्चन। प्लीज वीडियो को लाइक कर दें, कोई भी पर्सन लाइक नहीं कर रहा है। पैगंबर मोहम्मद साहब के उत्तराधिकारी कौन थे? जो आपके पैगंबर मोहम्मद थे उसका उत्तराधिकारी कौन था? सही आंसर बताएं। पैगंबर मोहम्मद साहब के उत्तराधिकारी कौन थे? तो वो थे आपके खलीफा। डी ऑप्शन इज राइट. ये रहा अगला क्वेश्चन। भारत में सर्वप्रथम इस्लाम धर्म किसने फैलाया था? भारत में सर्वप्रथम इस्लाम धर्म किसने फैलाया था? अरबों ने, सिखों ने, मुस्लिमों ने, हिंदुओं ने? जल्दी से बताएं। तो अरबों ने भारत में सर्वप्रथम इस्लाम धर्म फैलाया था, तो ए ऑप्शन इज राइट. ये रहा अगला क्वेश्चन। इस्लाम धर्म के संस्थापक कौन थे? देखते हैं सबसे पहले किसका सही आंसर आता है। इस्लाम धर्म के संस्थापक कौन थे? इस्लाम धर्म के संस्थापक कौन थे? तो ये थे आपके ईसा मसीह। सी ऑप्शन इज राइट. ये रहा अगला क्वेश्चन। डैश के जन्मदिन को क्रिसमस के रूप में मनाया जाता है। डैश के जन्म दिवस को क्रिसमस के रूप में मनाया जाता है। तो किसका जन्मदिन होता है जब क्रिसमस के रूप में मनाया जाता है? चार ऑप्शन आपके पास हैं, सोच समझ कर इसका सही आंसर बताएं। तो ईसा मसीह के जन्म दिवस पर क्रिसमस मनाया जाता है, तो सी ऑप्शन इज राइट. ये रहा अगला क्वेश्चन। मगध पर शासन करने वाला पहला शासकीय वंश कौन था? मगध पर शासन करने वाला पहला शासकीय वंश कौन था? जल्दी से बताएं।
देखते हैं सबसे पहले कौन इसका सही आंसर बता पाता है। मगध पर शासन करने वाला पहला शासकीय वंश कौन था? तो ये था आपका हर्यक वंश, A option is right. Question अच्छे लगे तो प्लीज कमेंट में अपने सुझाव जरूर दीजिए। ये रहा अगला क्वेश्चन, किस शासक ने अपनी राजधानी पाटलिपुत्र से हटाकर वैशाली में स्थापित की थी? ऐसा कौन सा शासक था जिसने अपनी राजधानी पाटलिपुत्र से हटाकर वैशाली में स्थापित की थी? जल्दी से बताएं। तो वे थे शिशुनाग वंश, जिसने अपनी राजधानी पहले उसकी पाटलिपुत्र हुआ करती थी, बाद में उसने हटाकर वैशाली में स्थापित कर दी थी। तो शिशुनाग वंश, बी ऑप्शन is right. ये रहा अगला क्वेश्चन, किस शासक की राजधानी गिरिव्रज राजगृह थी? ऐसा कौन सा शासक था जिसकी राजधानी गिरिव्रज राजगृह थी? तो चार ऑप्शन आपके पास है, सही आंसर आपको बताना है। तो इसका सही आंसर होगा हर्यक वंश की राजधानी गिरिव्रज राजगृह थी, तो ए ऑप्शन इज राइट. ये रहा अगला क्वेश्चन, किस शासक ने अपने पिता की हत्या कर शासन प्राप्त किया था? ऐसा कौन सा शासक था जिसने अपने पिता की हत्या करके सिंहासन पर बैठा था और शासन भी प्राप्त किया था? जल्दी से बताएं। तो वो थे आपके Ajatashatru, D option is right. ये रहा अगला क्वेश्चन, हर्यक वंश का पहला साम्राज्यवादी शासक कौन था? जो आपका हर्यक वंश था उसका पहला साम्राज्यवादी शासक कौन था? जल्दी से इसका सही आंसर बताएं। हर्यक वंश का पहला साम्राज्यवादी शासक कौन था? तो वो था आपका Bimbisara, C option is right. ये रहा अगला क्वेश्चन, हर्यक वंश ने कब से लेकर कब तक शासन किया था? जो आपका हर्यक वंश था उसने कब से लेकर कब तक शासन किया था? देखते हैं कौन इसके बारे में सही जानकारी रख रहा है और कौन अच्छे से हिस्ट्री की नॉलेज रख रहा है। हर्यक वंश ने कब से लेकर कब तक शासन किया था? तो कोई भी क्वेश्चन आपका मिस नहीं होगा, इस चैनल के माध्यम से आपको कवर करवाया जा रहा है। तो प्लीज़ अपने सभी सहयोग दें, वीडियो को लाइक कर दें, हर व्हाट्सएप ग्रुप शेयर में, एफबी पर भी आप शेयर कर सकते हैं। हर्यक वंश ने कब से लेकर कब तक शासन किया था? तो 544 ईस्वी से लेकर 512 ईस्वी तक हर्यक वंश ने शासन किया था। तो सी ऑप्शन इज राइट. ये रहा अगला क्वेश्चन, बिंबिसार का शासनकाल क्या है? जो आपका बिंबिसार है उसका शासनकाल क्या है? जल्दी से बताएं। देखते हैं कौन इसका सही आंसर बता पाता है, जल्दी से बताएं। तो 544 ईस्वी से लेकर चार सौ बानवे ईसा पूर्व तक बिंबिसार ने शासन किया था। तो ए ऑप्शन इज राइट. अब बात करते हैं हिंदी के महत्वपूर्ण क्वेश्चन के बारे में, तो प्लीज वीडियो में अंत तक बने रहें।
ये रहा हिंदी का पहला क्वेश्चन, किस वाक्य में क्रिया सामान्य भूतकाल में है? इसमें से आपको ये बताना कि ऐसा कौन सा वाक्य जिसमें जो क्रिया हो रही है वो सामान्य भूतकाल में है। चार ऑप्शन आपके पास हैं, सोच समझ कर इसका सही आंसर बताएं। किस वाक्य में क्रिया सामान्य भूतकाल में है, जल्दी से बताएं। तो इसका सही आंसर होगा उसने पुस्तक पढ़ी, ये आपकी जो क्रिया है वो सामान्य भूतकाल में है, तो ए ऑप्शन इज राइट. ये रहा अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है? तो अकर्मक क्रिया वे क्रिया होती है जिसे हमें किसी भी अकर्मक क्रिया वे क्रिया होती है जिसमें हमें किसी भी क्रिया की कोई आवश्यकता नहीं होती है, तो उसे अकर्मक क्रिया कहते हैं। इसके महत्वपूर्ण रूल्स के बारे में मैं आपको बता दिया है, तो आप आपने वो वाली वीडियो देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाके भी देख सकते हैं। स्पेशल प्लेलिस्ट बनी है, उसके ऊपर आप क्लिक करके जितनी भी वीडियो बनी है हिंदी की आप उन्हें देख सकते हैं। तो निम्नलिखित में से किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है, जल्दी से बताएं। तो इसका सही आंसर होगा गेहूं पिस रहा है, तो ये आपकी अकर्मक क्रिया है, तो ए, ए ऑप्शन इज राइट. ये रहा अगला क्वेश्चन, अविकारी शब्द होता है, तो इसमें से आपको बताना है कि इसमें से अविकारी शब्द कौन सा है। संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, अव्यय। देखते हैं सबसे पहले कौन इसका सही आंसर बता पाता है। तो इसका सही आंसर होगा अव्यय आपका अविकारी शब्द है, तो डी ऑप्शन इज राइट. ये रहा अगला क्वेश्चन, अव्यय के कितने भेद होते हैं, जल्दी से बताएं। अव्यय के कितने भेद होते हैं? तीन, चार, पाँच, छः। तो इसका सही आंसर हो जाएगा चार अव्यय के भेद होते हैं, तो सी ऑप्शन इज राइट. ये रहा अगला क्वेश्चन, कौन सा शब्द क्रिया विशेषण है? तेज, पहला, बुद्धिमान, मीठा। सोच समझ कर इसका सही आंसर बताएं, कौन सा शब्द क्रिया विशेषण है? तो इसका सही आंसर होगा तेज आपका क्रिया विशेषण है, तो ए ऑप्शन इज राइट. ये रहा अगला क्वेश्चन, गरीबों को वस्त्र दो वाक्य में कारक है, तो कारक के कितने भेद होते हैं आपके? आठ। उसके महत्वपूर्ण रूल्स के बारे में मैंने आपको बताया हुआ है, तो प्ले, प्लेलिस्ट में वीडियो पढ़िए, आप देख सकते हैं। गरीबों को वस्त्र दो वाक्य में कारक है, तो इसका सही आंसर होगा संप्रदान कारक, गरीबों को वस्त्र दो को का के लिए ये आपके संप्रदान कारक में आते हैं, तो इसका सही आंसर होगा संप्रदान कारक, गरीबों को वस्त्र दो वाक्य में ये कारक है। ये रहा अगला क्वेश्चन, तुम्हें क्या चाहिए इसमें कौन सा सर्वनाम है? जल्दी से बताएं, तुम्हें क्या चाहिए इसमें कौन सा सर्वनाम है? निजवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम। तो इसमें आपका प्रश्नवाचक सर्वनाम का यूज हो रहा है, प्रश्न पूछ रहा है कि तुम्हें क्या चाहिए, तो इसका बी ऑप्शन इज राइट. ये रहा अगला क्वेश्चन, मीरा ने आधा लीटर दूध पी लिया है, इसमें कौन सा विशेषण है?
मीरा ने आधा लीटर दूध पी लिया, इसमें कौन सा विशेषण है? सोच समझ कर इसका सही आंसर बताएं। ऐसे क्वेश्चन आपके हमीरपुर बोर्ड की तरफ से भी पूछे जाएंगे और आपके जितने भी टेट होते हैं इस तरह क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। तो मीरा ने आधा लीटर दूध पी लिया, इसमें कौन सा विशेषण है? जल्दी से बताएं। तो वो आपका परिणामवाचक, तो सी ऑप्शन इज राइट. ये रहा अगला क्वेश्चन, वाच्य कितने प्रकार के होते हैं? जल्दी से बताएं, वाच्य कितने प्रकार के होते हैं? तो वो होते हैं आपके तीन प्रकार के। कौन कौन से? कृतवाच्य, कर्मवाच्य, भाववाच्य। तो इसे भी आप याद रखें। ये रहा अगला क्वेश्चन, अमृत का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? जो आपका अमृत है उसका पर्यायवाची शब्द कौन सा है? सोच समझकर इसका सही आंसर बताएं। अमृत का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? देखते हैं सबसे पहले कौन इसका सही आंसर बता पाता है। अमृत का पर्यायवाची शब्द पूछा जा रहा है, तो इसका सही आंसर होगा सोम आपका अमृत का पर्यायवाची शब्द है, तो ए ऑप्शन इज राइट. अब बात करते हैं वीडियो के अंत में महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में। तो प्लीज आप, मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, आपने ऐसे आंसर बताना है। तो आप मुझे ये बताएं, 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में ठियोग में स्थापित सरकार के मुख्यमंत्री कौन थे? ठियोग में स्थापित सरकार के मुख्यमंत्री, हिमाचल सरकार के मुख्यमंत्री कौन थे? 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में ठियोग में स्थापित सरकार के मुख्यमंत्री कौन थे? उन्नीस सौ सैंतालीस में, तो वो थे आपके सूरतराम प्रकाश। उन्नीस सौ सैंतालीस में ये मुख्यमंत्री थे। अगला क्वेश्चन है, दूजम आंदोलन असहयोग आंदोलन बुशहर में कब शुरू हुआ था? दूजम आंदोलन बुशहर में कब शुरू हुआ था? जल्दी से बताएं। तो 1906 में दूजम असहयोग आंदोलन बुशहर, रामपुर बुशहर में शुरू हुआ था 1906 में। आप मुझे ये बताएं, मंडी की गदर पार्टी में सक्रिय सदस्य कौन से? जो आपकी मंडी में एक गदर पार्टी थी उसके सक्रिय सदस्य कौन थे? जल्दी से बताएं। ऐसे क्वेश्चन आपके हिमाचल एग्जाम में बनेंगे और HP GK भी आपसे पूछा जाता है हर एग्जाम में। तो मंडी की जो गदर पार्टी थी उसमें सक्रिय सदस्य कौन थे? तो वो थे आपके भाई हृदय राम, इसे भी आप याद रखें। नेक्स्ट बात करें, धामी गोलीकांड कब हुआ था? धामी गोलीकांड कब हुआ था? जल्दी से बताएं। धामी गोलीकांड कब हुआ था और वे कहाँ हुआ था? जल्दी से बताएं। तो ये उन्नीस सौ उनतालीस में धामी गोलीकांड हुआ था और ये हेलोग कनेडी चौक पर हुआ था। हेलोग कनेडी चौक पर ये धामी गोलीकांड हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ उनतालीस में स्थापित हिमाचल प्रदेश रियासती प्रजामंडल के अध्यक्ष कौन थे? उन्नीस सौ उनतालीस में हिमाचल प्रदेश में रियासती प्रजामंडल के अध्यक्ष कौन थे? तो वो थे आपके पद्मदेव। तो कोई भी क्वेश्चन आपका मिस नहीं होगा, प्लीज आप अपना सहयोग दीजिए, वीडियो को लाइक करते रहें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस शिमला शाखा कब बनी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस शिमला शाखा कब बनी थी? जल्दी से बताएं। शिमला शाखा कब बनी थी? भारतीय कांग्रेस शिमला शाखा कब बनी थी? तो ये बनी थी आपकी 1920 में, तो इसे भी आप याद रखें। नेक्स्ट बात करें, जब धामी गोलीकांड हुआ था 16 जुलाई को उन्नीस सौ उनतालीस में, तो उसमें कितने लोग शहीद हुए थे? 16 जुलाई को धामी गोलीकांड हुआ था हेलो कनेडी चौक पर, उसमें कितने लोग शहीद हुए थे? तो वो हुए थे आपके दो लोग शहीद हुए थे, तो इसे भी आप याद रखें। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि आने वाले हर वीडियो की अपडेट आपको समय समय पर मिलती रहे। मॉर्निंग में सात बजे क्लास होती है, उसे भी आप देखना ना भूले। तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।